Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल घरीलूशिक चपर आज मैं आपको पान के ऐसे लाजावाब फैदे बताऊंगी जिससे आप रोजाना पान खाना पसंद करेंगे पान आप सभी ने कभी ने कभी जरूर खाए होंगे पान एक माउथ फ्रेशनर होने के साथ साथ हमारे शरीर के बहुत सारे बीमारियों को दूर करने के लिए बहुती फैदे मन्द होते हैं हर उम्र के लोग इसका शेवन करते हैं चाहे बच्चे हो या वड़े बुजूर्ग हो प्रायातर पान किसी फंक्शन, पार्टी या फिर घर में खाना खाने के बाद खाते हैं पान जो है वो अच्छे डाइकेशन के लिए बहुती फैदे मन्द होते हैं पान माउथ फ्रेशनर होने के साथ यह एक खाने से हमारे शरीर के बहुत सारे शमश्याओं का समाधान होते हैं अगर आपका हार्ड और ब्लड आर्टरिस्ट कमजोर है तो आज से ही पान खाना शुरू कर दें क्या आप जानते हैं कि पान का पत्ता एक ऐसी असरदार और शधी है जिससे सरीर की कई शारी बिमारिया दूर हो सकती है तो चलिए फ्रेंज जानते हैं पान के पत्तों के और भी बहुत सारे फैदों के बारे में पान खाने को पचाने में बहुत मदद करता है ये सलाइवरी ग्रान को एक्टिव करके लार बनाने में मदद करता है जो की खाने को छोटे छोटे तुकडों में तोड़ता है कब्स की समस्या से जूज रहे वेक्तियों के लिए भी पान के पत्ते चबाना बहुती फैदेमन होते हैं पान के पत्ते में कई ऐसे ऐलिमेंस होते हैं जो बैक्टिरिया के एफेक्ट को कम करने में मदद करता है इसलिए जिन वेक्तियों के मुझ से बद्बू आता है उनके लिए पान खाना बहुत ही फैदेमन होता है मसूडे में गांट या फिर सुजन हो जाने पर पान खाना बहुत ही फैदेमन होता है पान में पाये जाने वाले elements इन समस्याओं को दूर करने में मदद करता है अगर आपको शर्दी हो गई है तो ऐसे में पान के पत्ते खाना आपके लिए बहुत ही फैदे मंद होंगे पान को सहथ के साथ मिला कर खाने से बहुत ही फैदे मिलते हैं साथ ही पान में energetic property होती है जिससे सीरदर्द में अराम मिलता है पान के पत्ते सकती बढ़ाने में भी help करते हैं अंतरन पलो को और खुबसूरत बनाने के लिए आप पान के पत्तों का इस्तिमाल कर सकते हैं सरीर के दुरगंद को दूर करने के लिए आप पान के पत्तों को दो कप पानी में उबाले जब पानी एक कप रह जाये तो उस पानी को आप दोपहर के समय पी लें इससे सरीर के दुरगंद दूर हो जाएगी मुख पे चाले हो जाने पर पान के पत्तों को चबाए और थोड़ी दिर बात कुल्ला कर ले ऐसा आप दिन में दो बार करे इससे आपके मुख के चाले में जल्दी अराम मिलेगी अगर आप चाहे तो ज़्यादा कथा लगा हुआ पान भी खा सकते हैं पान चबाने से औरल कैंसर से भी बचा जा सकता है अगर इसका इस्तिमाल बिना जर्दा और तंबाकू के किया जाए तो पान के पत्तों में मौझूद एक्सकॉर्बिंग एसिड और एंटी आक्सिडेंट कैंसर फैलाने वाले तत्तों को नश्ट करते हैं वजन कम करने वाले वैक्तियों के लिए पान के पत्ते चबाना बहुत ही असरदार है इसे बॉड़ी का मेटोपॉलिजम तेजी से बढ़ते हैं जिससे वजन कम करने में सहायता मिलती है इससे अगर आपके सरीर पर कहीं जल गया है तो पान के पत्तों को पीस कर उसे पेश्ट बना ले फिर उस पेश्ट को जले हुए इस्थान पर लगाए थोड़ी देर बाद धोकर वहाँ पर सहद लगा ले ऐसा करने से जले हुए इस्थान जल्दी से भर जाते हैं और दाग भी नहीं रहते हैं तो ये रहा फ्रेंज पान के पत्तों के फाइदे के बारे में आज का हमारा वीडियो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो फ्लीज हमारे वीडियो को लाइक करे, शेयर करे और इसी तरीके के useful वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल धरेरू सिक्षा को सस्क्राइब करे और अगर आपका कोई सवाल या सुझा हो तो वीडियो की नीचे कमेंट करना ना भूले थैंक यू